सब्सक्राइब करें Competitive Study Point को और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन भी क्लिक करना न भूलें।
नमस्कार दोस्तों, Competitive Study Point में आपका स्वागत है। दोस्तों, बहुत कमेंट आ रहे थे कि Allahabad High Court stage 2 यानी रिव्यू ऑफिसर की टाइपिंग टेस्ट के बारे में कुछ बताऊं। तो दोस्तों, ये वीडियो उसी सब्जेक्ट पर है। इस वीडियो को देखने के बाद आपकी सारी शंकाएं Allahabad High Court stage 2 को लेकर के ख़त्म हो जाएंगी और निश्चित तौर पर आपको बहुत मदद मिलेगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो ये हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। अब आते हैं हम Allahabad High Court के स्टेज 2 के एग्ज़ाम के बारे में। दोस्तों, ये टेस्ट ऑनलाइन होता है जिसमें कैंडिडेट को 15 मिनट का समय दिया जाता है। उन 15 मिनटों में कैंडिडेट को सही सही 525 वर्ड टाइप करना होता है। फॉर्मेटिंग की बात करें तो फॉर्मेटिंग जब टेस्ट ऑफलाइन होता था तब होता था, मतलब जो पहले पुराने एग्ज़ाम हुए हैं अभी तक, उसमें प्रीवियस ईयर के एग्ज़ाम्स में टेस्ट ऑफलाइन होता था जिसमें एक कैंडिडेट को एक प्रिंटेड कागज़ दिया जाता था और उस कागज़ के मैटर को उसी फॉर्मेटिंग में कैंडिडेट को दिए हुए कंप्यूटर पे टाइप करना होता था। लेकिन चूंकि अब टेस्ट ऑनलाइन होता है तो यहाँ पे फॉर्मेटिंग का मतलब नहीं रह गया है। कैंडिडेट को वर्ड टू वर्ड जैसा हुआ रह उसमें कंप्यूटर में दिया जाएगा उसको वैसे ही टाइप करना होगा और फॉर्मेटिंग नहीं करने की ज़रूरत नहीं होगी। कुछ कैंडिडेट्स ने ये बताया कि उन्होंने फॉर्मेटिंग भी बढ़िया की, टाइपिंग भी बढ़िया की, लेकिन फिर भी उनके नंबर अच्छे नहीं आए हैं। तो इसका कारण यही है क्योंकि उन्होंने फॉर्मेटिंग करने में सॉफ्टवेयर के अकॉर्डिंग गलत टाइप कर दिया था, जिस वजह से उनका नंबर कट गया और वो सिलेक्ट नहीं हो पाए हैं। मतलब कैंडिडेट को हर मिनट सही सही 35 वर्ड टाइप करना होगा। अगर कैंडिडेट ने पूरा 525 वर्ड सही सही टाइप कर दिया तो उसे पूरे 50 नंबर मिल जाएंगे। अब यहाँ पहला पॉइंट ये है कि क्या कैंडिडेट को सिर्फ 525 वर्ड ही दिए जाएंगे? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। कैंडिडेट के पास वर्ड की कोई लिमिट नहीं रहेगी। उसको कम से कम 525 वर्ड सही सही 15 मिनट में टाइप करना होगा। इससे कम वर्ड टाइप होने पर, मतलब अगर आपने 525 वर्ड से कम टाइप किए हैं तो आपका नंबर अकॉर्डिंगली कटेगा। मतलब जो Allahabad High Court का रूल होगा उसके अकॉर्डिंग कटेगा। चूँकि Allahabad High Court ने ऐसी कोई क्राइटेरिया भी नहीं बताया है तो इस पर कुछ बताया नहीं जा सकता है। दूसरा पॉइंट कि बैक स्पेस काम करेगा, तो इसका उत्तर हाँ में है। बैक स्पेस काम करता है और बैक स्पेस यूज करने पर नंबर नहीं कटता है।
तो आपको अपने अंदर से ये डर निकाल देना है कि बैक स्पेस हम यूज नहीं करेंगे या ऐसा कुछ नहीं है। बैक स्पेस आप आराम से यूज करिए। आप पूरा मैटर टाइप करने के बाद अगर आपके पास समय बचता है तो आप पीछे जा कर के उसको एडिट भी कर सकते हैं। बस ये है कि टैब बटन इसमें काम नहीं करती है, चूँकि फॉर्मेटिंग नहीं करनी है इसलिए टैब बटन काम नहीं करती है। पहले टैब बटन काम करती थी। अब आपको ये क्लियर हो गया होगा कि टेस्ट कैसे होगा। पंद्रह मिनट का टाइप टेस्ट पचास नंबर का होगा, जिसमें पैस, जो पैसेज मिलेगा उसमें वर्ड की कोई लिमिट नहीं रहेगी। कैंडिडेट को 525 वर्ड सही सही टाइप करना होगा। मतलब आपको हो सकता है हज़ार वर्ड का पैसेज मिले या दो हज़ार का, उसमें से आपको पंद्रह मिनट के समय में 525 सही सही टाइप करना होगा, 35 वर्ड पर मिनट के हिसाब से। अब प्रश्न बनता है कि पैसेज कैसा होगा। तो आपको बता दूं कि पैसेज काफ़ी टफ होता है और न्यायालयी भाषा में रहता है। पैसेज क्या होगा तो वो Allahabad High Court का कोई ऑर्डर हो सकता है या किसी चर्चित केस का ऑर्डर या प्लेंट, प्लेंट मतलब वाद पत्र हो सकता है। अब प्लेंट या वाद पत्र क्या होता है, जैसे कोई केस है, केस का जो मुख्य आधार होता है जिसके बारे में पूरा बताया गया रहता है, टाइम टू मतलब उस केस का पूरा डिटेल जो लिखा गया रहता है कि ये हुआ फिर ये हुआ फिर ये हुआ, तो उस चीज़ को उसका प्लेंट बोला जाता है। तो वो प्लेंट आपको दिया जा सकता है। और जो ऑर्डर जज, माननीय जज लिखते हैं उसमें उस प्लेंट का भी जिक्र रहता है, तो हो सकता है उस प्लेंट के उस पार्ट, उस ऑर्डर के उस पार्ट को उठा करके आपको दे दिया जाए। या भारत के संविधान का कोई आर्टिकल भी हो सकता है। जैसे पिछली बार अभी जो टेस्ट हुआ है ए aro का, उसमें आर्टिकल 51 का जिक्र टेस्ट हुआ था और केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य का मैटर आया था। तो इस तरह के जो चर्चित केस हैं आप उनको, उनके टाइप करना स्टार्ट कर दीजिए। प्लस इस तरह के जो जितने आर्टिकल हैं, आर्टिकल जितने भी सब भारतीय संविधान में आर्टिकल हैं उनको आप टाइप करना स्टार्ट कर दीजिए। अब चर्चित केस की बात कर दी जाए तो मैं दो तीन केस बता रहा हूँ आपको। जैसे केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, ये भी इसका टाइप, इसका मैटर जो है लिया गया था पिछली बार ए aro के एग्जाम में। गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य, मिनर्वा मिल्स बनाम भारत संघ, इन सब केसेस को आप गूगल से जा कर के डाउनलोड कर लीजिए और उनको, उन पे आप प्रैक्टिस करिए। प्रैक्टिस कैसे करेंगे अभी मैं आगे बताऊंगा। अब हम बात करते हैं कि कीबोर्ड आप कैसे लेंगे। तो आप किसी अच्छी कंपनी का कीबोर्ड लीजिएगा, सस्ते के चक्कर में मत पड़िएगा। कम से कम पाँच छः सौ रुपये का जो अच्छा बढ़िया कीबोर्ड हो, जिस तरह कीबोर्ड मैं भी दिखा रहा हूँ इस तरह कीबोर्ड लीजिएगा जिसमें जो बटन हो थोड़ा हार्ड हो, और एचपी का कीबोर्ड बहुत बढ़िया है, उस पर अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी।
अब बात आती है कि प्रैक्टिस कैसे की जाए। तो प्रैक्टिस आप ms word पर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। अभी जो वाद या आर्टिकल मैं बताया हूँ उनको आप गूगल से डाउनलोड कर लीजिए और ms word से प्रैक्टिस कर सकते हैं। भारत का पूरा संविधान का PDF link इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उसको वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और ms word पे टाइप करना मेरे हिसाब से उतना सही नहीं होगा, क्योंकि आपको मैटर डाउनलोड करना होगा, फिर प्रिंट करना होगा, तब आप उसमें से देख देख करेंगे और ये तरीका पुराना हो चुका है। तो इसका दूसरा तरीका है Typing Test Software की मदद से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और मेरी राय में ये बहुत सुविधाजनक है। अगर आपके पास इसका फुल वर्जन नहीं है, मतलब इस सॉफ्टवेयर का फुल वर्जन नहीं है, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और Typing Test Software के लिंक पर क्लिक करके उसको अपने पीसी या लैपटॉप में डाउनलोड कर लीजिए और इंस्टॉल कर लीजिए। तो आइए इस सॉफ्टवेयर का प्रयोग देखते हैं कि कैसे आप इस सॉफ्टवेयर में Allahabad High Court stage 2 के लेवल का टाइपिंग मैटर सेव करके उस पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो अब आपको स्क्रीन पे फ्री Typing Test दिख रहा होगा। ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा आपको, लेकिन अभी हम यहाँ नहीं देखें, पहले हम ये देखेंगे कि ये जजमेंट ऑर्डर्स कैसे इसमें सेव किए जाएंगे, क्योंकि जब तक ये जजमेंट ऑर्डर सेव नहीं होंगे, जो इसमें ऑलरेडी सेव कुछ मैटर हैं सॉफ्टवेयर में, वो उतने टफ नहीं हैं या उतने अच्छे नहीं, उस लेवल के नहीं हैं। तो हम पहले सीखते हैं कि ये जो आपके अकॉर्डिंग स्टेज 2 के अकॉर्डिंग जो मैटर होगा उसको कैसे इसमें सेव किया जाए और उस पर हम कैसे प्रैक्टिस कर पाएँ। तो सबसे पहले आप Allahabad High Court dot in की वेबसाइट ओपन करिए, तो कुछ ऐसा वेब पेज खुलेगा। फिर यहाँ पे आप जजमेंट ऑर्डर पे क्लिक करेंगे, फिर ऐसा खुल के आएगा। यहाँ पे आप जजमेंट ऑर्डर्स पे फिर से क्लिक करिए, तो ये चीज़ें हैं। अब जैसे यहाँ पे स्पेशल अपील नंबर 1178 है, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक कैप्चा फिल करने का ऑप्शन आएगा, double three seven three double one. यहाँ पे आप सबमिट करेंगे तो ये ऑर्डर खुल के आ जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, ये ऑर्डर यहाँ से कॉपी कर लेना है और उस जगह से कॉपी करना है जहाँ से ये ऑर्डर स्टार्ट हुआ हो। उसके ऊपर का जो नोटिस वगैरह है, नाम वगैरह है, वो सब आपको कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये कॉपी हो गया आपका। और कॉपी करने के बाद आपको नोटपैड ओपन करना है अपने कंप्यूटर में। नोटपैड को यहाँ पे इस मैटर को पेस्ट कर देना है और फिर इसको किसी नाम से सेव कर देना है। जैसे मैं यहाँ पे सेव कर रहा हूँ इसको AHC order 1, तो आपका ये ऑर्डर आ गया AHC order 1। अब आप सॉफ्टवेयर ओपन करिए, यहाँ पे आपको नाम टाइप करना होगा अपना, नहीं तो टाइप रहेगा तो आप डायरेक्ट आगे बढ़िए।
आपको ऐड बटन दिख रही है, इस ऐड बटन पर जब आप जब आप क्लिक करेंगे तो ऐसा कुछ आएगा। यहाँ पे आप लिख दीजिए एस सी ऑर्डर वन और इसको करेंगे तो ये यहाँ पे सेव हो जाएगा। अब देखिए एस सी ऑर्डर वन आपके उसमें आ गया। जो आपके ऑलरेडी फिल इसमें ऑर्डर थे वो तो पहले से थे ही, अब ये ऐड हो गया। अब यहाँ पे आप अपना टाइमिंग दे सकते हैं, ड्यूरेशन दो मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट, बीस मिनट, तीस मिनट। अगर आपके पास फुल वर्जन नहीं रहेगा तो ये दो मिनट से ज़्यादा का इसमें आपको नहीं मिल पाएगा। ये फुल वर्जन है इसलिए आपको पूरा तीस मिनट तक का मिल रहा है। या फ्री टाइम भी आप जितनी देर टाइप प्रैक्टिस करना चाहें प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो दो मिनट का लगाइए और इसको नेक्स्ट जब करेंगे तो ये एच सी ऑर्डर ऑन पे सिलेक्ट करके जब करेंगे तो ये आ जाएगा आपका the present special appeal six two. जब ये आप यहाँ पे आप टाइप करना स्टार्ट कर देंगे तो ये कुछ इस तरह से टाइप होना स्टार्ट हो जाएगा और आप इसको टाइप कर पाएंगे। अब यहाँ पर कुछ चीज़ मैं पहले से आप सेव करके रखा हूँ, जैसे the Constitution of India, आप इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं पहले ही बता चुका हूँ, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ इसमें जो इसका जो मैटर है कुछ, जैसे ये पॉइंट है, सेवन पॉइंट से स्टार्ट करेंगे अगर आप, ये पार्ट सेकंड सिटीजनशिप का डिटेल है इसमें, तो इसको भी आप इस पर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। जहाँ पे मैटर ठीक ठाक आपको दिखे उसको आप कॉपी कर लीजिए और सेम वही प्रोसीजर करिए, नोटपैड में इसको इंटर करिए, पेस्ट करिए और सेव कर दीजिए किसी नाम से। यहीं पे यहाँ पे आ जाएगा और इसको भी आप इसमें ऐड कर लीजिए और ये भी आ जाएगा आपको, इस पर भी प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। तो मेरी सलाह यह है कि आप कॉन्स्टिट्यूशन के भी आर्टिकल्स लीजिए और जो जजमेंट ऑर्डर है हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, ये इस तरह के चर्चित केस, इन सबको भी आप इसमें ऐड करिए और इन पर प्रैक्टिस करिए। अब बात आती है कि प्रैक्टिस कैसे की जाए। देखिए, इन सब एग्ज़ाम को निकालने का जो मतलब किसी भी नौकरी वाले टाइपिंग टेस्ट को निकालने का सबसे आसान तरीका यही है कि आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकें वो प्रैक्टिस आप करें। और टाइपिंग टेस्ट पास करने का सिर्फ यही एक तरीका है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। कोई ट्रिक नहीं होती इसमें। जो लोग बताते हैं कि हाथ ऊपर करके टाइपिंग करना है आपको, या ऐसे करके टाइपिंग करना है, ऐसे करके टाइपिंग करना है, ऐसा कुछ नहीं है। सिंपल सा आप पर डे घं-, एक घंटा से दो घंटा अगर आप टाइप कर रहे हैं तो बीस से पच्चीस दिन में आपकी स्पीड ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी। उसमें आपको अपने आप आपका हाथ भी ऊपर चला जाएगा और जो टाइपिंग के नियम हैं उसी अकॉर्डिंग आप अपना काम करने लगेंगे। जैसे एक बार क्या हुआ कि मेरा एक फ्रेंड था, वो मुझसे पूछा कि I R C T C का वेबसाइट क्या होता है, तो मैं उसको बता रहा था I R C T C dot कॉम, जबकि होती है डॉट को डॉट इन। तो वो टाइप कर रहा था तो वो गलत आ रहा था। मुझसे पूछा कि यार तुम गलत बता रहे हो। मैं उसको जा कर के जब मैं खुद से टाइप किया, चूँकि उसमें मैं मोबाइल में काम कर रहा था, मैं उसे काम करते करते डॉट कॉम बता रहा था गलती से, और जब मैं टाइप किया तो अपने आप I R C T C dot co dot in type कर दिया। मेरी उंगलियों को मुझे याद, याद था कि क्या टाइप करना है। तो उस हिसाब से आपका माइंड सेट रहता है। तो आप जितना ज़्यादा ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज़्यादा ज़्यादा आप टाइपिंग करेंगे, उतना ज़्यादा ज़्यादा आपका स्पीड बढ़ता जाएगा और आपकी उंगलियों में समझ लीजिए एक अलग से याददाश्त आ जाती है, उस हिसाब से आप काम करते हैं। जैसे आप कोई पैसेज आप टाइप करना स्टार्ट किए हैं तो उस पैसेज को कम से कम आप दस बार ज़रूर टाइप करें। इसका तरीका, इसका कारण ये है कि जब आप पहली बार टाइप करेंगे उस पैसेज को तो वो आपको पैसेज याद नहीं रहेगा, आपको हर वर्ड पढ़ना पड़ेगा। तो जब आप दूसरी बार करेंगे थोड़ा बहुत याद रहेगा, तीसरी बार, चौथी बार, इस तरह से आपको याद होते होते वो पूरा लगभग लगभग पैसेज आपको याद होता जाएगा, इस वर्ड के बाद ये वर्ड आएगा, तो आपको पढ़ना नहीं पड़ेगा और आपकी उंगलियां अपने आप टाइप उसको कर देंगी। तो इस तरह से आप, चूँकि आपके याददाश्त में आ गया तो आपकी स्पीड अपने आप उसमें बढ़ जाएगी। और ये इसी तरह है कि एक बार अगर आपकी typing speed बढ़ गई तो वो फिर घटेगी नहीं। तो आप किसी पैसेज को टाइप करिए तो दस बार कम से कम टाइप करिए और शुरुआत करिए। अगर आप Typing Test Software पे स्टार्ट करना चाहते हैं तो पहले दो मिनट वाला टेस्ट लीजिए, कम से कम पाँच दिन आप दो दो मिनट का टेस्ट लेकर के लगातार इसको करिए। फिर थोड़ा सा पाँच मिनट का टाइम दीजिए और पाँच दिन तक पाँच पाँच मिनट का टेस्ट शेड्यूल करते रहिए। इस तरह से एक कम से कम आपको एक से दो घंटे करना होगा। फिर दस मिनट का पाँच दिन करिए, फिर बीस मिनट का पाँच दिन करिए और फिर तीस मिनट या फ्री टाइमिंग दे करके आप एक घंटे या दो घंटे पर डे प्रैक्टिस करिए। आपकी निश्चित ही स्पीड आपकी चालीस, पचास, साठ, सत्तर के आसपास पहुंच जाएगी। और जब आप टाइपिंग टेस्ट देना देने जाएंगे Allahabad High Court stage two का, तो आपकी एक्यूरेसी भी बहुत अच्छी रहेगी और स्पीड भी बहुत अच्छी रहेगी और इसमें आपको पूरा पचास नंबर आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिए और इसी तरह के और अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे आपको इस चैनल की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।